खर्चीले स्वभाव के होते हैं सिंग राशी वाले लोग वेलकम दोस्तों आपका स्वागत है चमतकारी टोटके में इस चैनल में हम आपको दिखाते हैं बहुत सारी रोचक बातें जो जुड़ी होती हैं धार्मिग्यान, वास्तुशास्त्र, वरत पूजन विधी और भारत ये देवी देवताओं से आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं सिंग राशी वालों के व्यक्तित्म से जुड़ी कुछ रोचक बातें लेकिन दोस्तों उससे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए चमतकारी टोटके को और क्लिक कर लीजिए बैल आइकन पर जिससे कि आपको हमा के इरादे वाले होते हैं सामानी रूप से सिंग राशी वाले गर्म स्वभाव के होते हैं इसका अर्थ गुस्यल नहीं बल्की उर्जा से भरा होना है इनके विचार हमेशा उच्छ रहते हैं यह लोग किसी भी बात का निर्णे बहुत शीघरता से करते हैं दयावान और श सिंग राशी वालों को अगनी द्वारा कश्ट हो सकता है इन लोगों को गरम खाद्य पदार्थों का सेवन करने से बचना चाहिए। का सेवन अवश्य करें जो आपके खून को साफ करती हो आये जानते हैं कि सिंग राशी वालों के लिए शुब चीजें कौन सी हैं सिंग राशी वालों के लिए लाल और हरा रंग हीरा और कस्तूरी और रविवार का दिन शुब माना जाता है इनके शुब अंख हैं एक दो ती इनके अधिक मितर होते हैं किंतु सच्चे मितर कम ही मिलेंगे मित्रों से हिद्धिय की बाते ना बताएं इससे हानी का भै है ये लोग कई बार कोई काम बि hypocor किये ही कर डालते हैं ऐसे में तहरीरों और प्रतिग्या पात्रों पर बिना सोचे समझे हस्ताक्षर ना करें। स्वभाव से खर्चीले होने के कारण धन संचित नहीं कर पाते। परंतु धन का विशेश अभाव नहीं रहता है। जोखिम के शौकीन होते हैं सिंग राशी वाले। जी हां दोस्तों सिंग राशी वाले किसी कमपनी के संचालक, मैनेजर, डॉक्टर और फौज में अधिकारी हो सकते हैं। इन्हें दुर्गम या दुसाध्य स्थानों मतलब जोखिम वाली जगों में काम करने में मज़ा आता है। उत्तेजित करने वाली बातों और चीजों से इन्हें समहल कर रहना चाहिए। बहतर होगा हमेशा शांती पूंड वातावरण में कारे करें। क्योंकि कलह पूंड स्थितियों में ये अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते। सिंघराशी वाले प्रेमी एवं मिलनसार और दयालू स्वभाव के होते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजिए। जुड़े रहिए चमतकारी तोटके के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए